नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Psychology Wale Guru Ji में। तो आज के क्लास में हम जिस महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है शोध के आयाम यानी कि Dimensions of Research. इसके बारे में हम आपको जो है विस्तार से बताने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम समझेंगे कि शोध के आयाम यानी कि Dimension of Research से क्या मतलब होता है, ये शोध के आयाम होता क्या है। तो देखिए, अनुसंधान आयाम अनुसंधान के विभिन्न पहलू या दृष्टिकोण हैं। अनु-, शोध आयाम क्या है? अनुसंधान के विभिन्न पहलू या दृष्टिकोण हैं जिन पर शोधकर्ता अनुसंधान को डिजाइन और कार्यान्वित करते समय विचार करते हैं। कहने के ये तात्पर्य है कि अनुसंधान आयाम या जिसको हम शोध आयाम भी बोलते हैं, इससे तात्पर्य यह होता है कि एक शोधकर्ता जब अपने शोध का डिजाइन बनाता है या उसे कार्यान्वित करता है तो वो शोध से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर या विभिन्न दृष्टिकोणों पर विचार करता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, शोध के आयाम यानी कि Dimension of Research. अब शोध के कौन-कौन से आयाम हैं, आइए यहाँ पर हम समझते हैं हेडिंग के माध्यम से। सबसे पहला आयाम है अस्तित्ववाद, यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं ओंटोलॉजी। अब अस्तित्ववाद शोध के आयाम के अंतर्गत ये पहला आयाम है। इसमें क्या करता है शोधकर्ता, वास्तविकता की प्रकृति और क्या मौजूद है इसके बारे में वो विचार करता है या इसके बारे में वो अध्ययन करता है। देखिए, ये पहला जो है अस्तित्ववाद, तो वो इसमें शोधकर्ता क्या करता है कि वास्तव में वो जिस चीज़ पे शोध कर रहा है वो उसका अस्तित्व कोई है या नहीं है, क्या वो चीज़ मौजूद है, इन सभी के बारे में वो विचार करता है। इसको हम अस्तित्ववाद बोलते हैं, इंग्लिश में इसको ओंटोलॉजी बोलते हैं। आइए दूसरे पे Dimension पे आते हैं। दूसरा Dimension क्या है, ज्ञान मीमांसा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं एपिस्टेमोलॉजी। अब ये ज्ञान मीमांसा क्या है, तो ज्ञान मीमांसा क्या होता है, ज्ञान की प्रकृति और इसके अधिग्रहण से संबंधित है। यानी कि शोधकर्ता इसमें यह विचार करता है कि डेटा कैसे एकत्र, अ, सु-, करेगा और साथ ही साथ डेटा का कैसे वो व्याख्या करेगा। ये सभी चीज़ क्या है, ज्ञान मीमांसा से संबंधित है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं एपिस्टेमोलॉजी। तीसरी जो है विधि, तीसरा Dimension क्या है, विधि, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मेथोडोलॉजी। अब ये क्या है, तो इसमें क्या है, जो शोधकर्ता होता है वो अनुसंधान डिजाइन, इसकी विधियों और इसकी प्रक्रियाओं से ये क्या है, संबंधित होता है। और इसका उपयोग एक शोधकर्ता कैसे करता है, इसका उपयोग डेटा एकत्र करने और उनका विश्लेषण करने से करने में वो करता है। यानी कि जो ये तीसरा आयाम जिसका नाम क्या है, विधि है, ये किससे संबंधित है, ये research design, जिसको शोध अभिकल्प भी बोलते हैं, और research में किन किन विधियों का इस्तेमाल किया जाएगा और क्या प्रक्रियाएं उसमें अप्लाई होंगी, इस सबसे वो रिलेटेड है। और इसमें एक शोधकर्ता क्या करता है, इसका उपयोग कैसे करता है, डेटा यानी कि जो आंकड़ा होता है इसको एकत्र करने में और उस डाटा का विश्लेषण करने में करता है। आइए चौथे Dimension समझते हैं। चौथा Dimension क्या है, मूल्य सिद्धांत, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं एक्सियोलॉजी। अब ये क्या है, इसमें अनुसंधान में मूल्यों की भूमिका से ये संबंधित होता है। यानी कि अनुसंधान में मूल्यों की भूमिका क्या होता है कि अनुसंधान जब करने कोई रिसर्चर चलता है, एक शोधकर्ता जब कोई शोध करने चलता है तो उसके शोध के कुछ क्या होते हैं, मूल्य भी होते हैं, कुछ नियम भी होते हैं, कुछ सिद्धांत भी होते हैं, उनके हिसाब से उसे चलना होता है, ना कि वो शोध में अपना पूर्वाग्रह, अपना जो मनोवृत्ति है उसको क्या है डाल दे। ठीक है, आइए पांचवा करते हैं, बढ़ते हैं Dimension पे। पांचवा क्या है, समय और स्थान, जिसको टाइम एंड स्पेस बोलते हैं। इसमें एक शोधकर्ता क्या करता है, समय और स्थान के संदर्भ में विचार विचार करता है, यानी कि कितने समय लगेगा ये research करने में और किन-किन स्थानों पे जाकर डाटा हमको कलेक्ट करना होगा। ठीक, छठवां Dimension है विश्लेषण इकाई, जिसको हम क्या कहते हैं, यूनिट ऑफ एनालिसिस। अब इसमें शोधकर्ता क्या करता है, ये जो होता है वो डेटा एकत्र करने और विश्लेषण करने के स्तर से संबंधित होता है। इसमें एक शोधा शोधकर्ता क्या करता है कि डेटा एकत्र करने और विश्लेषण करने के दृष्टिकोण से कई प्रकार के स्तर में अपने जो उसका सैंपल है उसको बांट देता है, जैसे व्यक्ति, समूह, संगठन। मतलब कि विश्लेषण इकाई में विश्लेषण करने के लिए उसको सुविधा हो तो इस दृष्टिकोण के ध्यान में रखते हुए वो क्या है, इसको कई स्तर में डिवाइड कर देता है। सातवां हमारा Dimension है विश्लेषण स्तर, इसको लेवल ऑफ एनालिसिस बोलते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें अध्ययन में विस्तार या विवरण के स्तर से संबंधित है, यानी कि किस तरह से अपने अध्ययन को और विस्तार में बड़ा विस्तार में ले जाया जाए, जिससे कि जो भी हम research करें वो बहुत ज़्यादा डीपली करें, और जब हम research डीपली करेंगे तो हमको परिणाम भी बहुत ही अच्छे प्राप्त होंगे और जिस चीज़ पर research कर रहे हैं उससे संबंधित जानकारी भी बहुत अच्छे प्राप्त होंगे। ठीक है, जैसे देखिए मैक्रो, माइक्रो, मेसो, ये तीन लेवल है, मतलब कि सूक्ष्म, अति सूक्ष्म और लघु, ये तीनों प्रकार में जाके क्या है, मतलब एकदम सूक्ष्म लेवल पे क्या है वो विश्लेषण का स्तर डिसाइड करता है। आठवां Dimension है अनुसंधान दृष्टिकोण। इसमें क्या है, research ओरिएंटेशन में क्या होता है कि जो अनुसंधान का दृष्टिकोण है उसको अपनाता है एक रिसर्चर, ना कि उसमें वो अपना दृष्टिकोण अपना के research को करता है। ठीक है, अनुसंधान का जो दृष्टिकोण है, समझ रहे हैं कि अनुसंधान का एक जो पॉइंट ऑफ व्यू पूरा बना हुआ है हुआ है जो नियम बना हुआ है, पैमाना बना हुआ है, उसी को ध्यान में रखता है। जैसे अब कोई रिसर्चर शोध कर रहा है, दहेज प्रथा के खिलाफ कर रहा है, और वो क्या है कि उसका दहेज प्रथा का वो समर्थक है, तो अब उस पर research कर रहा है तो ये नहीं कि वो समर्थक है तो उससे समर्थन की बात वहाँ पे डाल दे, जो सच्चाई है वो उसके सामने आना चाहिए। तो अनुसंधान का दृष्टिकोण अपना रिसर्चर, ना कि अपना दृष्टिकोण। नमूना रणनीति यानी इसको सैंपलिंग स्ट्रेटजी। अब इसमें वो रिसर्चर ये डिसाइड करता है कि किस प्रकार से हमको सैंपल लेनी है, उसका टेक्निक क्या होगा और कौन सी सैंपलिंग टेक्निक का उपयोग करना है। देखिए, जब कोई भी research होता है तो पहले जो रिसर्चर होता है एक पॉपुलेशन को परिभाषित करता है और फिर पॉपुलेशन में से वो कुछ सैंपल लेता है। सैंपल को हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रतिदर्श, और उसको और हिंदी में नमूना। ठीक है, और ये नमूना क्या होता है, जैसे कि हमको पूरे बनारस ज़िले में अगर मान लीजिए कोई शोध करना है तो हम पूरे बनारस ज़िले के सभी लोगों को अपने शोध में नहीं शामिल करेंगे, बल्कि ऐसे लोगों को शामिल करेंगे जो अपने समूह, अपने जाति, अपने लिंग, अपने धर्म का प्रतिनिधित्व करते हैं, उसी को हम सैंपल बोलते हैं। तो इसके लिए कई प्रकार की जो है टेक्निक आपके मनोविज्ञान में है, जैसे क्लस्टर सैंपलिंग हो गया, रैंडम सैंपलिंग हो गया, स्नोबॉल सैंपलिंग हो गया, स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग हो गया, कई प्रकार की सैंपलिंग टेक्निक है जिसका उपयोग करके हम अपने सैंपल का चयन कर लेते हैं। दस दसवां डेटा संग्रह विधियाँ यानी डाटा कलेक्शन मेथड। अब यहाँ पे रिसर्चर ये डिसाइड करेगा इस Dimension में कि जो हमको डाटा कलेक्ट करना है अपने research के लिए, उनको उसमें किन किन विधियों का हम इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, किन विधियों के माध्यम से, क्या हम सर्वेक्षण विधि के माध्यम से अपना डाटा कलेक्ट करेंगे या साक्षात्कार विधि के माध्यम से करेंगे, या फिर हम जो प्रयोगात्मक विधि करेंगे, या हम सहभागी प्रेक्षण करेंगे, मतलब किन विधियों का इस्तेमाल होगा, ये जो दसवां Dimension है इससे संबंधित है। ग्यारहवां है डेटा विश्लेषण टेक्निक है। अब जब डाटा संग्रह हो गया तो डाटा को एनालाइज कैसे किया जाएगा, इसके लिए कौन सा टेक्निक अपनाया जाएगा, इन सभी बातों का क्या है ध्यान इस Dimension में लिया जाता है। डेटा विश्लेषण करने के लिए कई तकनीक बताई गई हैं, जैसे एक पोर्शन स्टैटिक्स है, स्टैटिक्स में मीन मीडियन मोड है, काई स्क्वायर है, ठीक है, टी स्कोर है, जेड स्कोर है, इन सभी चीज़ों का उपयोग करके क्या है डेटा को विश्लेषण और व्याख्यायित किया जाता है। दसवां बारहवां इसमें एक और है नैतिकता, जिसको इथिक्स कहा जाता है। लास्ट में जो निष्कर्ष एवं परिणाम प्राप्त होता है उसके आधार पर व्याख्या किया जाता है। तो उसमें ये भी ध्यान रखा जाता है कि क्या हमारे जो रिजल्ट प्राप्त है उसमें क्या नैतिक है क्या अनैतिक है, और जो नैतिक चीज़ है उसको पॉइंट आउट कर दिया जाता है। तो इस तरह से आपने आज के क्लास में Dimension of Research यानी कि शोध के आयाम क्या होते हैं इसको एकदम आसान शब्द में पढ़ा। आशा करते हैं आपको आज का क्लास पसंद आया होगा। क्लास पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।